जन्रत की पुकार में आपका स्वागत है बिहार के बेगुस राई पुलिस के हथे चड़े अरुंड से डेलर हत्याकान के तीन आरोपी बिहार के बेगुस राई जिला अंतरगत मंजौल ओपिक शित्र में बीते दस मार्च को हुए अरुंड से की डेलर हत्याकान का पुलिस ने उद्भेदन कर दिया है इस हत्याकान में संसने खेस खुलासा हुआ है इस मामले में तेन अभी युक्तों को पुलिस ने गिरफदार किया है जिसके पास से एक पिस्तॉल वह पाँच कार्टूस दो मोबेल फोन और एक बाइक बरामत की गई है एस वी योगिंद्र कुमार ने अपने कारेले कख्षमी जानकारी देते हुए बताया कि पबरा निवासी डिलर अरुंड से अयाश किस्म का व्यक्ती था वह अपने यहां अनार्ष के लिए आने वाली महिलाओं को गलत द्रश्टी से देखता था और कई महिलाओं का यौन शोशन भी किया करता था इन तेनों अभियुक्तों के घर की महिलाओं के साथ भी डिलर ने यौन शोशन किया था इसकी जानकारी इन तीनों अभियुक्तों को हुई थी जिसके बाद रंजिश में आकर इन तेनों अभियुक्तों ने दस मार्च को डेलर को उसके घर पर चार बजे सुबह में चाको गोद गोद कर उसके निर्मम हत्या कर दी थी दूसरी घटना तेन दिन पहले पबरागाउं में ही एक टैंट संचालक को मुह में इन तीनों अभियुक्त ने गोली मार दी थी इस घटना में पुर्वरंजिश होने की कारण इन तीनों अभियुक्तों ने टैंट संचालक को गोली मारी थी ग्रफतार तीनो अभीयुक्त मन्जॉल ओपिक शेत्र के कमला निवासी, महमत केसर का बेटा महमत सोनू, पब्रा निवासी महमत इतिफाक का बेटा महमत अश्वाक राजा, महमत सलाउद्दिन का बेटा महमत इनायत तुल्लाह है स्पी योगंद्र कुमार ने बताया कि डीलर हत्याकाण के बाद इस हत्याकाण के उद्भेदन के लिए मन्जॉल SDPO सत्यंद्र कुमार सिहं के नेतरुत्व में मन्जॉल SHO अजित कुमार सहित अन्यपुलिस पदाधीकारियों की एक टीम बनाई गई थी, इन पदाधीकारिय चला कर जल्द ही सजा दिलवाई जाएगी इन तीनों ने ये बताया है कि ये जो डीलर था, अरुन कुमार सिहं ये चैरेक्टर वाइस आयास किशम के आत्मी था और इसने छेतर में कली महिलाओं के साथ योन शोषण किया था, ये डीलर में जो समान देता था ना आज बहरा उसी को देने के करम है ये अपने जाल में ये पुरा प्लान बनाया, शडियन तर अच्छा और ये लोग रात को वहाँ पहुचे जाए ये सोता था उसको पकड़ा और चाकु गोत के हर्तिया इन लोगे की, चाकु मानने के करम है इन लोग को भी छोट लग गई है, वो भी हम लोगे देखा है, उसका भी अपनों के इसके अलावा गटना के कुछ दनों के बाद इनी तीनों अव्यक्तों ने एक टेंट हाउस संचाला के अरविंद आती, उसमें भी गोली चलाइती तो उसमें भी केश दर्ज हुआ था, जब वो गटना भी हम लोग ने पूछी तो इन्हों ने बताया कि उस टेंट संचाला से कुछ टाइम से लोग के दुश्मनी चल रही थी और इसमें मार्फिट भी हुआ थी, तो उसी में बद्ला लेने के लिए प्रतिशोद लेने के लिए लोग ने ये गटना कारित की थी, इन तीनों की गिरफतारी से अरून कुमार्ण सिंह डीलर मटरकांट का भी खुलासा हो गया है और जो गोली चलाई थी, टेंक संचा लखे उसका भी खुलासा हुआ है, यदि ये तीनों ना पकड़ा जाते तो आगे चलके ये कोई और बड़ी गटनाए देते हैं, या कोई बड़ा अपरादी गैंग भी बना लेते हैं, तो इनकी गिरफतारी से चेत्रों जो तो सुचने हम लोग को मिली है, ये भी हम लोग देखेंगे कि समाज में इस प्रदार का गलत काम कैसे इतने दुनों तक कर रहा था हूं और इसको हम लोग कैसे रोक सकते हैं, इस पर भी हम लोग अपना प्रयास इस पर रखेंगे हैं, अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें, तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ, नमस्कार.